हेलो फ्रेंड्स, मैं सुषमा Kohad welcome to my channel knitting course. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर और बहुत ही आसान डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को आप Gents sweater, बच्चों के sweater, ladies cardigan, jacket, girls top, frock, kurti किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको 12 के मल्टीपल फंदे लेकर 8 फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। 12 के मल्टीपल देखिए, 12 फंदे गिन लीजिए, फिर से 12, फिर से 12, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके 8 फंदे होने चाहिए। ये डिज़ाइन सीधी साइड से शुरू होता है और 6 सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। Ladies cardigan, jacket, kurti, baby frock, इन सभी प्रोजेक्ट पे आप इसे पहली सिलाई से ही शुरू कर सकती हैं। Gents sweater या बच्चों के स्वेटर में आप पहले कोई बॉर्डर बना लीजिए, बॉर्डर के बाद इसमें आप उल्टी साइड से फंदे बढ़ाकर सीधी साइड से इस डिज़ाइन को शुरू कीजिए। तो चलिए देखते हैं कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। तो फ्रेंड्स, ये यहाँ पर मैंने लिए हुए हैं बत्तीस फंदे, बारह दूनी चौबीस और उसमें आठ फंदे एक्स्ट्रा। फंदे डालने के बाद जो डिज़ाइन की पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई वही मैं आपको यहाँ से बता रही हूँ। तो डिज़ाइन की पहली सिलाई है और सीधी साइड है, तो ध्यान दीजिएगा। पहले दो फंदे हम उल्टे बनाएंगे, एक फंदे को आप स्लिप भी कर सकती हैं और बना भी सकती हैं, ये आपकी अपनी मर्जी है। तो ये देखिए, दो फंदे उल्टे, धागे को पीछे करेंगे और यहाँ पर चार फंदे का ये वाला डिजाइन बनाएंगे। तो इस फंदे को छोड़कर इस वाले फंदे में आगे की साइड से इस तरह से सिलाई डाल लेंगे और इस फंदे को हम पहले ऐसे सीधा बना देंगे। अब ये वाला जो फंदा है, अब इसमें ऐसे सिलाई लेंगे और इसे भी हम सीधा बना देंगे। यानी हमने ये दोनों फंदे यहाँ पर ट्विस्ट किए हैं। अब ये वाले दो फंदे हमने ट्विस्ट करने हैं। इस फंदे को छोड़कर इसको हम पीछे की साइड से पहले बुन लेंगे या इस तरह से सिलाई में ले लेंगे, दोनों तरीके हैं। इसको उतार के आप यहाँ पर ले आइए और इसको पीछे से ला के पहले डाल दीजिए। दोनों फंदे को आप सीधा बनाइए, जो भी तरीका आपको आसान लगे वो आप कर सकती हैं। तो चार फंदे का ये डिजाइन बन गया है। धागे को अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को लेंगे और पलट के इसको सीधा कर देंगे। धागा अपनी तरफ रहे, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का यहाँ पर एक फंदा कर देंगे। अब धागे को अपनी तरफ ले आएंगे, चार फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर धागे को पीछे करेंगे, एक और ये दो। जैसे हमने यहाँ से शुरू किया ठीक वैसे ही यहाँ से बता रही हूँ। तो ये दो फंदे ऐसे लेंगे, आगे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक कर देंगे। अब यहाँ पर हमने जो फंदा कम किया वो जाली से यहाँ बढ़ गया है। अब ये वाला जो फंदा कम किया उसके लिए हम धागे को अपनी तरफ करेंगे और ये वाली जो चार फंदे की केबल है इसको बनाएंगे। तो ये देखिएगा फ्रेंड्स, इस फंदे को ऐसे लेंगे, इसको मैं आपको पलट के दिखा देती हूँ। इस फंदे को उतार के पीछे की साइड से हम यहाँ ले लेंगे और इसको यहाँ पर लेंगे। धागा अपनी तरफ है और ये दोनों फंदे हम सीधे बनाएंगे। देखिए एक और ये दो। अब हम इन दोनों फंदे को ट्विस्ट करेंगे तो इस फंदे को छोड़ देंगे, पीछे की साइड से इस फंदे को लेंगे, इसको उतार के यहाँ डाल देंगे और इसको इसके आगे, और दोनों फंदे को यहाँ पर हम सीधा बना देंगे। तो ये देखिएगा फ्रेंड्स, दो फंदे ये स्टिच के और चार फंदे की ये वाली केबल। इन छह फंदे को छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमने बारह फंदे का डिजाइन बनाया है। इसी डिजाइन को बार-बार रिपीट करते जाना है। तो देखिए जैसे हमने यहाँ से बनाया फिर से हम इसे शुरू करेंगे। धागे को अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, पीछे की साइड से सिलाई डालेंगे और धागा अपनी तरफ रखेंगे। दो फंदे का यहाँ पर एक फंदा कर देंगे। तो जो फंदा हमने यहाँ पर कम किया वो जाली से बढ़ गया। धागे को अपनी तरफ ले आएंगे और चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। अब धागा हम पीछे कर लेंगे, एक और ये दो। अगर ऐसे नहीं कर सकते तो पहले थोड़ा सा लूज कीजिए, फिर आगे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर दीजिए। अब धागे को अपनी तरफ ले आएंगे क्योंकि यहाँ पर जो फंदा घटाया वो यहाँ हम जाली से बढ़ा देंगे। ये जो चार फंदे की केबल है अब इसे बनाएंगे। इस फंदे को छोड़कर नेक्स्ट वाले फंदे को सिलाई पर ऐसे लेंगे, पहले वाले को उतार कर पीछे से ऐसे डाल देंगे और इसको इसके आगे। अब धागा अपनी तरफ रहे और ये दोनों फंदे हम सीधे बनाएंगे, एक और ये दो। तो जाली से फंदा बढ़ गया है। अब ये वाले दो फंदे ट्विस्ट करेंगे तो इस फंदे को छोड़ देंगे, पीछे की साइड से हम आगे वाला जो फंदा है उसको बैक साइड से सिलाई में ऐसे डाल लेंगे। इसको उतार के हम यहाँ आगे कर देंगे और इसको लाकर बीच में दोनों फंदे को सीधा बुन देंगे। जितने भी फंदे हों यही आपके जो बारह-बारह फंदे का डिजाइन है इसे रिपीट करते जाइए। लास्ट में आपके दो फंदे बचेंगे, इन्हें आप उल्टा बनाइए। तो डिजाइन की पहली सिलाई कंप्लीट हो चुकी है, दूसरी सिलाई है और उल्टी साइड है। धागा अपनी तरफ कीजिए और पूरी सिलाई को उल्टा उल्टा बुनकर कंप्लीट कर दीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स इस डिजाइन की उल्टी साइड की सारी सिलाइयाँ उल्टी ही बनेंगी। तो मैं उल्टी साइड की दूसरी सिलाई को उल्टा बुनकर कंप्लीट कर लेती हूँ।
दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो चुकी हैं, तीसरी सिलाई है और सीधी साइड है। तीसरी सिलाई को आप ध्यान से देखिएगा, पहले दो फंदे उल्टे बनाएंगे, एक और ये दो। अब ये वाली जो केबल है ये दो दो सिलाइयों में कंप्लीट होती जाती है, तो हर सीधी साइड पर हमें ये केबल ऐसे ही ट्विस्ट करनी है जैसे हमने पहली सिलाई पर की है। तो इस फंदे को छोड़कर इस फंदे को आप ऐसे भी बना सकती हैं, देखिए ऐसे सिलाई डाल लीजिए और इसको सीधा बुन लीजिए, या फिर आप इसे उतार कर भी बना सकती हैं। फिर इस फंदे में सिलाई लेंगे और इसको ऐसे बुन देंगे। तो दो फंदे ट्विस्ट हो गए। इसको हम पीछे की साइड से लेंगे, पहले इसको सीधा बुन लेंगे और फिर हम आगे की साइड से इस वाले फंदे में ऐसे सिलाई डालकर इसको ऐसे बुन सकते हैं। ये आपकी अपनी मर्जी है, मैंने दोनों तरीके आपको बताए हैं, जो आपको आसान लगे ऐसे इन फंदे को ट्विस्ट कर सकती हैं। अब धागे को अपनी तरफ ले आइए। ये जो जाली से बनाया हुआ फंदा है इसको सीधा बनाएंगे। अब ये वाला जो फंदा है इसे ऐसे लेंगे, पलट के इसको सीधा कर देंगे। ये सीधा फंदा और ये उल्टा फंदा। पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का यहाँ एक फंदा कर देंगे। धागा अपनी तरफ ले आएंगे, दो फंदे ये उल्टे बनाएंगे, फिर धागा पीछे करेंगे, ये उल्टा और ये सीधा। आगे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का यहाँ एक फंदा कर देंगे। जाली से बनाया हुआ जो फंदा है इसे हम सीधा बना देंगे। अब यहाँ पर जो फंदा घटाया उसे धागा अपनी तरफ करेंगे और यहाँ जाली से बढ़ा देंगे। तो ये जो चार फंदे की केबल है इसे देखिए, इस फंदे को ऐसे लेंगे, पहले वाले को छोड़ देंगे, धागा अपनी तरफ रहे और इसको हम ऐसे सीधा बुन देंगे। फिर हम इस फंदे को लेंगे और इसे भी सीधा बुन देंगे। दोनों तरीके में से फंदे ट्विस्ट करना जैसे इजी लगे वैसे कीजिए। इसे छोड़कर इस वाले फंदे को बैक साइड से पहले सीधा बुनेंगे, फिर इस फंदे में आगे की साइड से सिलाई डालकर इसको ऐसे सीधा बुन के और उतार देंगे। तो चार फंदे की केबल बन चुकी है। यहाँ से छह फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक बारह फंदे का डिजाइन बनाया, इसी को फिर से रिपीट करेंगे। धागे को अपनी तरफ करेंगे, जाली से बने हुए फंदे को सीधा बना लेंगे। इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, ये सीधा और ये उल्टा। पीछे से सिलाई डाल के दो फंदे का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ और दो फंदे उल्टे बनाएंगे। फिर से धागा पीछे करेंगे, ये उल्टा और ये सीधा। आगे से सिलाई डाल के दो फंदे का हम एक फंदा कर देंगे। अब ये जो जाली से बना हुआ फंदा है इसको सीधा बुन लेंगे। जो फंदा यहाँ पर कम किया उसे जाली से यहाँ बढ़ा देंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, इस वाले फंदे को छोड़कर दूसरे वाले फंदे को आगे से सिलाई डालकर पहले हम सीधा बुन लेंगे, फिर ये पहले वाले को ऐसे सिलाई डालेंगे और इसको भी बुन के उतार देंगे। अब इस फंदे को छोड़कर दूसरे वाला जो फंदा है पीछे की साइड से सिलाई डाल लेंगे और इसको पहले बुन लेंगे।
ये फंदा इसको आगे से सिलाई में लेंगे और इसको भी सीधा बुन के उतार देंगे। जितने भी फंदे हों ऐसे ही बनाते जाइए, लास्ट के दो फंदे उल्टे हो जाएँगे। तीन सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो चुकी हैं। चौथी सिलाई उल्टी साइड से धागा अपनी तरफ कीजिए और पूरी सिलाई को इस तरह से उल्टा उल्टा बुनकर कंप्लीट कर लीजिए। तो फ्रेंड्स, चार सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो चुकी हैं। पांचवी सिलाई है और सीधी साइड है। पांचवी सिलाई को आप ध्यान से देखिएगा। पहले दो फंदे ये उल्टे बनाएंगे, एक और ये दो। धागा पीछे करेंगे और यहाँ पर ये चार फंदे वाली केबल को ट्विस्ट करके बनाएंगे। तो देखिए, आप ऐसे भी कर सकती हैं कि आगे से पहले इस फंदे को बना लें या फिर इसको ऐसे लीजिए, इसको उतार के बैक साइड से ऐसे डाल दीजिए और इसको इसके आगे, और ये दोनों फंदे अब आप सीधे बनाइए, एक और ये दो। अब इस फंदे को छोड़कर बैक साइड से इस फंदे को लेंगे, इसे उतारेंगे और यहाँ पर डाल देंगे, इसको इसके आगे, और दोनों फंदे यहाँ सीधे बुन देंगे। तो चार फंदे की केबल बन चुकी है। अब देखिए, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक और ये दो, ये दो फंदे जो जाली से बने हुए हैं इनको सीधा बनाएंगे, एक और ये दो। अब ये वाला जो सीधा फंदा है इसे ऐसे पलट के सीधा कर देंगे, ये सीधा और ये उल्टा। पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक कर देंगे। अब ये वाला उल्टा और ये वाला सीधा, आगे से सिलाई डाल के दो फंदे का एक करेंगे। अब ये जो जाली से बने हुए दो फंदे हैं पहले इनको सीधा बुन लेंगे। जो फंदा यहाँ पर कम किया वो यहाँ जाली से बढ़ा देंगे। तो धागे को अपनी तरफ ले आएंगे। ये फंदे अब हम ट्विस्ट करेंगे, पहले वाले को छोड़कर दूसरे वाले को ऐसे लेंगे, इसको इसके आगे डाल देंगे और धागा अपनी तरफ करके ये दोनों फंदे हम सीधे बुन देंगे। तो यहाँ पर जाली से फंदा बढ़ गया। अब ये वाले दो फंदे ट्विस्ट करेंगे, पीछे से दूसरे फंदे को लेंगे, पहले वाले को ऐसे उतार लेंगे, इसको इस सिलाई पर लेंगे और इसको इसके आगे, और दोनों को सीधा बुन देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये वाले छह फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक जो डिजाइन बनाया इसी को फिर से रिपीट करेंगे। धागा अपनी तरफ कर लेंगे और देखिए दो फंदे सीधे बनाएंगे, एक और ये दो। इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, ये सीधा और ये उल्टा। पीछे से सिलाई डाल के दो का एक करेंगे, ये उल्टा और ये सीधा। अब आगे से सिलाई डालेंगे, पहले इनको लूज कर लीजिए, अगर ना बने तो फिर दो का एक करेंगे, फिर दो फंदे सीधे, एक और ये दो। जो फंदा यहाँ पर कम किया वो जाली से यहाँ बढ़ा देंगे। तो धागा अपनी तरफ करेंगे, पहले फंदे को छोड़कर दूसरे को ऐसे लेंगे, इसे बैक साइड की सिलाई पर ले लेंगे और इसे इसके आगे डाल देंगे। धागा अपनी तरफ करके ये दोनों फंदे हम सीधे बना देंगे। तो जाली से फंदा बढ़ गया है।
अब ये वाले दो फंदे हैं, इसको पीछे से हम इस तरह से लेंगे, इसे उतारेंगे और यहाँ डाल देंगे और इसको इसके आगे और दोनों फंदे हम सीधे बुन देंगे। लास्ट के दो फंदे इसके उल्टे आएंगे। पांच सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो चुकी हैं। छठी सिलाई उल्टी साइड से धागा अपनी तरफ कीजिए और पूरी सिलाई को आप उल्टा उल्टा बुन दीजिए। तो धागा अपनी तरफ करके इस सिलाई को मैं उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, छः सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो चुकी हैं। छः सिलाइयों में ये डिजाइन ओवर हो जाता है। इन्हीं छः छः सिलाइयों को आगे आगे रिपीट करते जाइए तो आपका इस तरह से ये सुंदर सा डिजाइन बनता चला जाएगा। नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग के लिए वही करना है, दो फंदे ये उल्टे, चार फंदे की एक केबल बनेगी। धागा अपनी तरफ करके इस वाले फंदे को पलट के सीधा करना है और दो का एक बना देना है। चार फंदे बीच में उल्टे आएंगे, एक ये वाला और एक ये वाला। आगे से सिलाई डाल के इन दो का एक कर देना है। धागा अपनी तरफ करके यहाँ जाली बनेगी और ये चार फंदे की केबल बनेगी। इसी डिजाइन को बार बार रिपीट करते जाना है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिजाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल के सारे वीडियोज़ सबसे पहले देख सकें। Thank you.